पर हे जयचंदों, हे विभीषणों, कृपया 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 इतनी मदद कर देना। आपने जो कुछ किया वो वहीं रहना। हमारी इस पवित्र पार्टी और हमारे लोगों के पास आने की कोशिश मत करना, मत करना, मत करना।
इसी होनी को तो किस्मत का लिखा कहते हैं, जीतने का जहां मौका था मात वहीं हुई। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं और आज बात करेंगे कि क्या हुआ ऐसा कि मुख्यमंत्री पद के प्रत्याशी राजेन्द्र राठौड़ चुनाव नहीं जीत सके। बहुत सारे लोगों के मैसेज आए हैं कि आप मारवाड़ में रहे हो इसलिए अधिकांश वहीं के हार जीत का विश्लेषण करते हो, जन्मभूमि यानी कि चूरू पर भी कुछ बने। तो दोस्तों आज चूरू की बात करेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि बीजेपी में कद्दावर और मुख्यमंत्री पद के दावेदार राजेन्द्र राठौड़ चुनाव हार गए। क्यों ही उन्होंने सीट बदली और क्यों ही उन्होंने जाट प्रत्याशी के सामने पहली बार चुनाव लड़ा और उसी में हार गए। चूरू के ही जाए जन्मे सतीश पूनिया की भी बात करें, नरेंद्र बुडानिया और कस्वां परिवार की भी बात करें तो यह कहानी कुछ अलग तरीके से मुकम्मल होगी। परवीन शाकिर याद आते हैं कि मसला जब भी चरागों का उठा है फैसला सिर्फ हवा करती है। क्यों राजेन्द्र राठौड़ जैसा राजनीति का धुर खिलाड़ी हवा का रुख नहीं भांप पाया? एक तो राजेन्द्र राठौड़ की टीम ने सीएम वाला चिराग समय से पहले जला लिया, तो उनकी पार्टी के ही कई नेता उनके खिलाफ अंदरूनी तौर पे हो गए। सतीश पूनिया की टीम ने भी कमोबेश यही किया था और उनकी स्थिति आज किसी से छिपी हुई नहीं है। सतीश पूनिया से याद आया कि करीब ढाई दशक पहले उन्होंने एक पत्र लिखा था और राजेन्द्र राठौड़ और राम सिंह कस्वां को भस्मासुर बता दिया था। अब भस्मासुर एक राक्षस हुआ करता था जिसके सिर पे हाथ रख देता था, वह भस्म हो जाता था। अब राम सिंह कस्वां परिवार पर आरोप यह लग रहा है कि उन्होंने राजेन्द्र राठौड़ के करियर पर वही भस्मासुर वाला हाथ रख दिया है। पहले आपको एक वीडियो दिखाते हैं, भरी सभा में राजेन्द्र राठौड़ के एक समर्थक क्या कह रहे हैं।
बलराम जाखड़ का वो 2004 का चुनाव मैंने देखा है। आपने चुनाव एक लक्ष्मण के रूप में लड़कर राम के सामने एक ऐसा संकल्प लिया और आपने बलराम जाखड़ को धूल चटाई और राम सिंह कस्वां को यहां से विजय बनाया है। और उसी राम सिंह कस्वां के परिवार, मैं खुले मन से कह रहा हूं, किसी को कोई दिक्कत है तो आके बात कर लो, उन्होंने पीठ में खंजर घोंपने का काम किया।
तो देखा आपने, और इसके बाद मैं तरन्नुम कानपुरी को कोट करूंगा कि एक काफिले वालों तुम इतना भी नहीं समझे, लूटा है तुम्हें रहजन ने रहबर के इशारे पे।
वैसे तो राजनीति में विश्वास नाम की कोई चीज वास्तव में होती नहीं है, ऐसे में विश्वासघात शब्द का कोई आधार बनता भी नहीं। मैं अक्सर कहता हूं कि एक और एक मिलकर दो हो जाते हैं गणित में, लेकिन राजनीति में ये ग्यारह भी हो सकते हैं और दो भी, और इस दो के अलावा भी कुछ और हो सकते हैं। और तथा होने के बावजूद पहले के एक और दूसरे एक का अस्तित्व पूरी तरह कभी खत्म नहीं हो सकता। ये एक एक कभी भी अपनी औकात पर वापस लौट सकते हैं। खैर, दर्शन छोड़िए, मुद्दे पे आते हैं। ऐसा क्या हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में कि राम सिंह कस्वां को लोकसभा पहुंचाने के लिए भैरव सिंह शेखावत सरकार की मशीनरी जुट गई? क्यों उस वक्त खुद राजेन्द्र राठौड़ और भंवरलाल शर्मा जैसे कद्दावर नेता जनता दल के विधायक होने के बावजूद अपने मित्र मोहम्मद माहिर आजाद को पचास हजार वोटों से आगे नहीं ले जा पाए? सवाल यह भी आता है कि ऐसा क्या हुआ कि बीजेपी से जाटों को स्थायी तौर पर जोड़ने के लिए कांग्रेस के जय सिंह राठौड़ का राजनीतिक करियर तबाह कर दिया गया। चूरू सांसद की सीट बीते 25 साल से एक ही परिवार के पास, यानी कि कस्वां परिवार के पास है। कस्वां परिवार बीते 32 साल से बीजेपी में चूरू जिले की राजनीति में सिरमौर है। इसी कस्वां परिवार पर आरोप है कि उन्होंने भाजपा के कद्दावर नेता और कमाल के लेजिस्लेटर राजेन्द्र राठौड़ को चुनाव हरवा दिया। सच्चाई क्या है, इस पर विचार करने के लिए आपको चूरू लोकसभा की एक कहानी पे जाना होगा। इस कहानी में एक राजा है, एक नरेंद्र है, एक राजेंद्र है और एक राम है। राजशाही से लोकशाही तक का सफर है, राम से राहुल तक का सफर है, यानी दक्षिण पंथ से बुद्धत्व के बाद तक का सफर भी है। और इस कहानी की शुरुआत जय सिंह से होती है और जयचंद तक पहुंचती है। कहानी का जिक्र करेंगे, चूरू में ऐसा क्या हुआ, क्या बदल गया चूरू की राजनीति में कि राजेन्द्र राठौड़ इस बार विधानसभा नहीं पहुंचे। उन्नीस सौ बावन में महाराजा करणी सिंह बीकानेर पहला चुनाव कांग्रेस के प्रत्याशी कुशाल सिंह को हरा के तिरसठ हजार छह सौ निन्यानवे वोटों की बढ़त के साथ जीतते हैं। दूसरा चुनाव उन्होंने कांग्रेस के केदारनाथ को अंठानवे हजार नौ सौ चौसठ वोटों से हराया, पहला तिरसठ से, दूसरा निन्यानवे हजार से। तीसरे चुनाव में कांग्रेस ने प्रत्याशी नहीं उतारा। महाराजा निर्दलीय प्रत्याशी के आगे बढ़त को और अधिक ले गए, एक लाख पंद्रह हजार उनका मार्जिन हो गया। सड़सठ में कांग्रेस ने फिर प्रत्याशी नहीं उतारा, तो महाराजा करणी सिंह के जीत का अंतर चौथी बार भी बढ़ा और एक लाख तिरानवे हजार के अंतर से वो जीते हैं। और पांचवें चुनाव में यानी कि उन्नीस सौ इकहत्तर में करणी सिंह की जीत का अंतर घट के अड़तालीस हजार चार सौ बत्तीस रह गया। दौलतराम सारण यहां खड़े हुए थे, मामला त्रिकोणीय हो गया। कांग्रेस ने भी अपना प्रत्याशी उतारा था। करणी सिंह पांचवी बार निर्दलीय तो जीते, लेकिन महाराजा ने कहा कि अब बीकानेर राज्य की जनता का प्रेम कम हो गया है, अब चुनाव नहीं लड़ूंगा। हालांकि वे ओलंपिक खेलते रहे और अस्सी तक भारत का प्रतिनिधित्व करते रहे। सर्वाधिक ओलंपिक खेलने वालों में उनका नाम संयुक्त रूप से दूसरे नंबर पे है।
आप कहेंगे बात चूरू की चल रही है, आप बीकानेर कहां पहुंच गए? तो इन चुनावों का, यानी कि शुरुआत के पांच चुनावों का जिसमें हमने जिक्र किया, पांचों चुनाव में चूरू बीकानेर में ही, चूरू जो इलाका है वो बीकानेर लोकसभा क्षेत्र का ही हिस्सा हुआ करता था। दौलत राम सारण का जिक्र आया, उन्नीस सौ सत्तावन से बहत्तर तक वे विधायक रहे थे श्री डूंगरगढ़ सीट से, दो बार कांग्रेस से जीते, सरकार में मंत्री भी रहे। सड़सठ में वे डूंगरगढ़ में निर्दलीय खड़े होते और जीतते हैं। सारण जो है वो बीकानेर जो राजशाही थी उसकी राज्य परिषद में भी रह चुके थे और इकहत्तर में भारतीय क्रांति दल से लोकसभा के चुनाव में खड़े हुए थे। भारतीय क्रांति दल चौधरी चरण सिंह और कुंभाराम आर्य का दल था, जिसका 1977 में जनता पार्टी में विलय कर दिया गया था। दौलत राम सारण 1977 में जब चूरू पहली बार लोकसभा सीट हुई तो जनता पार्टी के प्रत्याशी बनाए गए और महाराजा चूंकि पहले ही कह चुके थे कि वे अब चुनाव नहीं लड़ेंगे और नहीं ही लड़े। साथ ही बीकानेर से जनता पार्टी के हरिराम गोदारा मक्कासर जीते और चूरू से दौलतराम जो है वो पहली बार सांसद बने। दौलतराम के सामने कांग्रेस ने या मोहम्मद उस्मान को टिकट दिया था लोकसभा का, लेकिन लोकदल जो है वो और जनता पार्टी का जो गठबंधन था वो भारी पड़ा और दौलतराम बहुत अच्छी यानी करीब 41 परसेंट के मार्जिन से वो चुनाव जीतते हैं। अब इसके अगले चुनाव यानी 1980 में जनता पार्टी दो हिस्सों में बंट जाती है। दौलतराम सारण जनता पार्टी सेकुलर से लड़ते हैं और आलम अली खान को जनता पार्टी टिकट दे देती है। कांग्रेस आई चंदनमल बैद को टिकट देती है। ये वही बैद हैं जो, जो तारानगर की कहानी के शुरुआती लोकशाही के बड़े नेता रहे हैं। और चंदनमल बैद, उसके अलावा दौलतराम सारण और आलम अली खान का त्रिकोणीय मुकाबला होता है। पहला चुनाव दौलतराम सारण करीब डेढ़ लाख वोटों से जीते थे, लेकिन इस चुनाव में दौलतराम दोबारा सांसद तो बने, लेकिन अंतर दस हजार से भी कम का रह गया। अब यह ऐसा इलाका था जहां आजादी के चौंतीस साल बाद भी कांग्रेस का कोई सांसद नहीं बना, इसलिए कांग्रेस की नाक का सवाल हो गया कि चूरू सीट किस तरह से, या यह इलाका बीकानेर चूरू वाला किस तरह से कांग्रेस की, चूंकि कांग्रेस का अब निशान भी पंजा हो चुका था, तो कांग्रेस के पंजे की मोहर यहां लगे और इंदिरा गांधी की हत्या हो चुकी थी और उसके बाद कांग्रेस की लहर थी और जैसा कहा जा रहा है कि पंजे की मोहर लगे तो प्रत्याशी बनाया गया मोहर सिंह राठौड़ को। मोहर सिंह राठौड़ वकील थे, उन्नीस सौ सत्तावन और बासठ वाली विधानसभा में चूरू से निर्दलीय विधायक रहे थे। बहत्तर में वो कांग्रेस में चले गए थे और कांग्रेस के टिकट पर चूरू से विधायक रहे थे, लेकिन अस्सी में वे मेघराज पंवार से हार गए थे और पॉलिटिकल करियर को सेट करने की कोशिश कर रहे थे। चौरासी में उन्होंने कांग्रेस के टिकट पे चूरू सांसद का चुनाव लड़ा और लोकदल से लड़ रहे दौलतराम सारण को करीब एक लाख बारह हजार वोटों से हरा दिया। बीजेपी ने भी अपना एक प्रत्याशी उतारा था, लेकिन वो तिहत्तर हजार वोट लेके तीसरे नंबर पे रहे।
अब उन्नीस सौ पचासी में पद पे रहते हुए सांसद मोहर सिंह राठौड़ का निधन हो गया और उपचुनाव में कांग्रेस के टिकट पर 29 साल के नरेंद्र बुडानिया चूरू के सांसद बन गए। बुडानिया ने दौलत राम सारण को हराया। अब तक यानी कि उन्नीस सौ पचासी के लोकसभा चुनाव से पहले चूरू में जो भी चुनाव हुए वो मुख्य पार्टियों में जाट बनाम अन्य जातियों के बीच प्रमुख टक्कर के रहे थे। अब चूरू में सांसद का चुनाव दोनों प्रमुख, तीनों प्रमुख पार्टियों में जाट वर्सेज जाट हो गया। चूरू की रंगत में अब जाट राजनीति घुलने लगी थी। कुंभाराम आर्य के साथ ही रहे थे दौलत राम सारण, जैसा मैं पहले बता चुका, राजशाही में भी और लोकशाही में भी। कुंभाराम आर्य भी मंत्री रह चुके थे बीकानेर की राज्य परिषद में। कुंभाराम आर्य वही कुंभाराम आर्य जिनका नारा था कि जाट की बेटी जाट को और जाट का वोट जाट को, यानी कि घोषित तौर पे पहला जातीय नारा अगर आया तो वो कुंभाराम आर्य की ओर से आया था और उन्हीं के साथी थे दौलतराम सारण। और यह वही उन्नीस सौ पचासी का साल था जब विधानसभा चुनाव में राजेन्द्र राठौड़ भी चूरू में एंट्री लेते हैं। वे चुनाव लड़ते हैं जनता पार्टी से, लेकिन कांग्रेस प्रत्याशी हमीदा बेगम के सामने एक त्रिकोणीय संघर्ष में हार जाते हैं। राजेन्द्र राठौड़ ने 1980 में भी जनता पार्टी जयप्रकाश से बनी पार्क सीट से चुनाव लड़ा था, लेकिन महज 2031 वोट ही पा सके थे। इसके बाद उन्होंने चूरू का रुख किया। हालांकि राठौड़ का गांव हरपालसर सरदार शहर विधानसभा क्षेत्र में आता है। खैर, चूरू में उन्नीस सौ पचासी में दो नए नेता आए, एक का नाम नरेंद्र, दूसरा राजेंद्र। इनकी 40 साल की राजनीति आगे बाकी थी और किसे पता था कि 38 साल बाद दोनों, यानी कि 2023 में सूबे के सीएम पद पर आगे बढ़ रहे राजेन्द्र राठौड़ और अब तक आठ बार विधायी सदनों में पहुंच चुके नरेंद्र बुडानिया पहली बार आमने सामने होंगे। किसे पता था कि सीएम पद का ख्वाब देख रहे राजेन्द्र राठौड़ को बुडानिया मात दे देंगे? किसे पता था कि राजेन्द्र राठौड़ के करियर पे एक ऐसा स्पीड ब्रेकर लगेगा कि उन्हें ठिठक जाना पड़ेगा, ठहरना पड़ेगा और विचारना पड़ेगा कि अब कौन सी राह बुलावा देगी। इस स्पीड ब्रेकर की इबारत लिखी जाती है उन्नीस सौ इक्यानवे में। जब इबारत लिखी गई तो उसका एक हस्ताक्षर राजेन्द्र राठौड़ भी थे। जब राम सिंह कस्वां के पिता दीपचंद कस्वां पहला चुनाव हारते हैं, दूसरा जीतते हैं, फिर तीसरा हार जाते हैं, तो वो 1990 में अपनी राजनीतिक विरासत बेटे राम सिंह कस्वां को सौंपते हैं और राजनीति में लाते हैं। सादुलपुर सीट से राम सिंह कस्वां निर्दलीय चुनाव हार जाते हैं और यह 1990 का ही साल था जब चूरू की राजनीति में स्थापित हुए राजेन्द्र राठौड़। राजेन्द्र राठौड़ चूरू से इस बार जनता दल के टिकट पे चुनाव लड़ते हैं और हमीदा बेगम को हरा के विधानसभा पहुंच जाते हैं, परंतु राम सिंह कस्वां सादुलपुर से हार जाते हैं। यहां चूरू की राजनीति एक मोड़ लेती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में चंद्रशेखर की सरकार जाने के बाद देश में फिर से आम चुनाव हो रहे होते हैं। यहां भैरव सिंह शेखावत की सरकार जनता दल के सहयोग से होती है, लेकिन भैरव सिंह बीजेपी को rajasthan में अपने दम पर स्थापित करने का पूरा मानस बना चुके थे। वे जाट राजपूत संबंधों के सहारे इस स्थापना को गति देने के लिए चूरू में चल रहे चुनाव पर नजर डालते हैं।
आपको बता दें कि जब यह चीजें मुकम्मल हुई, rajasthan में जाट राजपूत संबंध ठीक हुए, जिसमें भैरव सिंह शेखावत, कल्याण सिंह कालवी, नाथुराम मिर्धा और ये दौलतराम सहारण जैसे बड़े नेता जब साथ आए थे, तो 89 में पहली बार लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 25 की 25 सीटें हार गई थी। इसी को वो राज्य विधानसभा चुनाव में आजमाने की कोशिश करते हैं भैरव सिंह शेखावत, और इक्यानवे में वो कोशिश करते हैं चूरू में कि किस तरह से राम सिंह कस्वां जीते। राम सिंह कस्वां को वे सांसद का टिकट देते हैं। इससे पहले राजेन्द्र राठौड़ जनता दल से थे और 36 साल की उम्र में फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में ही rajasthan की विधानसभा में बीजेपी सरकार के सरकारी उप मुख्य सचेतक बनाए जाते हैं। राम सिंह कस्वां करीब पौने छह हजार वोट से 1990 का चुनाव हारे हुए होते हैं, लेकिन लंबे समय से सरपंच थे और 46 साल के थे, जमीनी राजनीति की नब्ज ठीक ठाक जानते थे। और उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस दूसरी बार चूरू का टिकट देती है राजपूत को। यहां कांग्रेस के सांसद रहे स्वर्गीय मोहर सिंह के बेटे जय सिंह राठौड़ को। उस वक्त बैलेट से वोट होते थे। उस वक्त के लोग बताते हैं कि इस चुनाव में जय सिंह राठौड़ की कम अंतर से एक बारगी जीत घोषित कर दी गई, लेकिन पुनर्गणना में राम सिंह को एक सौ अड़सठ वोट से विजयी घोषित कर दिया गया। उस वक्त केंद्र में चंद्रशेखर सरकार की विदाई के साथ समाजवादी राजनीति का अंत था और प्रदेश में बीजेपी जड़ें जमा रही थी। राजेन्द्र राठौड़ इन्हीं चंद्रशेखर के शिष्य थे और उस वक्त जनता दल के प्रत्याशी मोहम्मद माहिर आजाद भी चूरू से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे। उनकी पार्टी के दो विधायक थे, चूरू से राजेन्द्र राठौड़, सरदार शहर से भंवरलाल शर्मा। इसके बावजूद वो पचास हजार वोट ही पा सके। यहां महबूब जफर याद आते हैं, हमें तो अहले सियासत ने यह बताया है किसी का तीर किसी की कमान में रखना। तो राजेन्द्र राठौड़ मानस बना चुके थे जनता दल के डूबते जहाज को छोड़कर बीजेपी के खिलते कमल को थामने का। चूरू के मौजूदा सांसद राहुल कस्वां एक इंटरव्यू में कहते हैं कि मैं उस रात, उस पूरी रात गणना स्थल के बाहर एक जीप में सोया था, चौदह साल का था, लेकिन उनके परिवार की शायद यह अंतिम राजनीतिक कष्टप्रद रात थी। राम सिंह सांसद बन गए और इसके कुछ समय बाद ही तिरानवे के विधानसभा चुनाव में उनकी पत्नी श्रीमती कमला कस्वां सादुलपुर से बीजेपी का टिकट पाती हैं। हालांकि वे हार गईं और 2008 में जरूर बीजेपी से टिकट पाके सांसद विधायक का चुनाव जीती थी। कमला कस्वां जिला प्रमुख भी रही थी। कस्वां परिवार से अब तक राम सिंह कस्वां सांसद रह चुके हैं, इक्यानवे में, निन्यानवे में और 2004 में, यानी तीन बार। एक बार विधायक रहे हैं उन्नीस सौ अंठानवे में। उनके पिता दीपचंद भी एक बार विधायक रहे हैं, राम सिंह कस्वां के पिता। उनकी पत्नी कमला कस्वां एक बार विधायक और जिला प्रमुख रह चुकी है। बेटे राहुल कस्वां लगातार दो बार से सांसद हैं। तो राम सिंह कस्वां चार बार सांसद रहे हैं, माफी चाहता हूं। राम सिंह कस्वां उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार सांसद बने, फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में बने, फिर 2004 में बने और 2009 में बने। तो यह खैर राजेन्द्र राठौड़ के गुरु चंद्रशेखर ये शेर कहा करते थे कि तू इधर उधर की ये बात न कर, पता के काफिला क्यों लूटा, मुझे रहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो राजेन्द्र राठौड़ अब अध्यक्ष जी अर्थात युवा तुर्क का साथ छोड़कर भैरव सिंह शेखावत के हो लिए और फिर चूरू जिले में कोई नया राजपूत नेता विधायी सदन के लिए न बीजेपी और न ही कांग्रेस में उभरा। हताश हुए जय सिंह राठौड़ पांच साल बाद उन्नीस सौ छियानवे में तिवारी कांग्रेस का हिस्सा हो जाते हैं और उसी से चूरू सांसद का एक बार फिर से चुनाव लड़ते हैं, लेकिन पंद्रह हजार वोट पे सिमट कर राजनीति का अंत करवा बैठते हैं। जय सिंह राठौड़ कभी प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में कद्दावर नेता हुआ करते थे, आज कहां हैं कोई खैर खबर नहीं आती। चूरू जिले में राजेन्द्र राठौड़ के बाद राजपूत नेताओं में सिर्फ सादुलपुर सीट पर मनोज न्यांगली दो बार बसपा के टिकट पर विधानसभा पहुंच सके हैं। इसी जीत से कस्वां परिवार के दिन ऐसे फिरे कि आज तक इस परिवार का सिक्का बीजेपी की राजनीति में चल रहा है। इधर नरेंद्र बुडानिया भी तीन बार लोकसभा के सांसद रहे, तीन बार राज्यसभा में सांसद रह लिए और 2023 में तीसरी बार उन्हें विधानसभा जाने का मौका भी मिला है। बीजेपी से उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार सांसद बने राम सिंह कस्वां की पत्नी उन्नीस सौ तिरानवे में जब टिकट पाती हैं तो वो एक त्रिकोणीय मुकाबले में करीब पौने पांच हजार वोट से चुनाव हारती हैं। इससे भी रोचक बात यह है कि सतीश पूनिया वाले जिस भस्मासुर वाले पत्र का हमने जिक्र शुरुआत में किया था, उस पत्र में यही लिखा है कि राम सिंह कस्वां ने धमकी देकर अपनी पत्नी को उन्नीस सौ तिरानवे में टिकट दिलाया। खैर उन्नीस सौ छियानवे और अंठानवे का लोकसभा चुनाव राम सिंह कस्वां भी नरेंद्र बुडानिया से हारे, लेकिन सादुलपुर में उन्नीस सौ अंठानवे में बीजेपी ने राम सिंह कस्वां को टिकट देके विधायक बनाया। सतीश पूनिया उसी पत्र में पीड़ा व्यक्त करते हैं कि राम सिंह कस्वां उन्नीस सौ छियानवे का लोकसभा चुनाव हारे तो भी उन्हें सरदार शहर से विधानसभा का टिकट दिया गया, अंठानवे में लोकसभा का टिकट चूरू से दिया गया, अंठानवे में राम सिंह विधायक बन गए थे और उन्नीस सौ निन्यानवे में भी लोकसभा टिकट दे दिया गया जिसमें वे जीत गए। गुलाबचंद कटारिया प्रदेश अध्यक्ष को बीजेपी युवा मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष के पद से इस्तीफा देने वाले इस पत्र में सतीश पूनिया लिखते हैं कि उनकी पीठ पे छुरा भोंका गया और राजेन्द्र राठौड़, राम सिंह कस्वां, ललित किशोर चतुर्वेदी, हरिशंकर भावड़ा और भैरव सिंह शेखावत ने उनके साथ घात किया। अब चीजें कहां से कहां जुड़ती है और जुड़ती चली जाती है। 2023 में सतीश पूनिया भी सीएम कैंडिडेट थे और राजेन्द्र राठौड़ भी, दोनों ही हार चुके हैं। राम सिंह कस्वां के बेटे अभी चूरू के सांसद हैं। किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट है, किसी के चेहरे पे उदासी है। 2023 का यह पहला चुनाव था जिसमें राजेन्द्र राठौड़ जाट प्रत्याशी के खिलाफ चुनाव लड़े थे। वे सात बार लगातार विधायक बने, जिसमें छह बार उन्होंने मुस्लिम प्रत्याशी को हराया और एक बार महाजन को। यही नहीं, चूरू जिले की सभी अनारक्षित सीटों पर जाट प्रत्याशी ही इस बार भारी पड़े हैं। जाट समाज के प्रत्याशियों ने और जाट समाज के लोगों ने एक अच्छे मैकेनिज्म के साथ चुनाव लड़ा। रतनगढ़, चूरू और तारानगर की सीट कब्जाई और सरदार सर तथा सादुलपुर में जाट समाज के प्रत्याशी दूसरे नंबर पर रहे हैं। चूरू जिले में ये पांच ही सीटें अनारक्षित हैं। ब्राह्मणों ने रतनगढ़ सीट उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार गंवाई है। रतनगढ़ क्षेत्र के कई राजपूतों का कहना है कि उन्होंने जातीय समीकरण साधने के लिए कांग्रेस के पूसाराम गोदारा को सिर्फ इसलिए वोट किए कि तारानगर में राजेन्द्र राठौड़ जीत जाए, उनके साथ जाट जुड़े हैं। लेकिन ऐसा क्यों होगा ये समझ से परे हैं। चूरू में पहली बार ऐसा हुआ कि बीजेपी में उनके धुर वोट बैंक ब्राह्मण और राजपूत राजनीति पर फुल स्टॉप लगा है। इसकी वजह लोग कस्वां परिवार को बता रहे हैं, इसमें कितनी सच्चाई हम नहीं जाते। लेकिन बीजेपी इस बार लोकसभा का चुनाव कैसे और कितनी शिद्दत से लड़ेगी, वो राजेन्द्र राठौड़ के अगर हालिया साक्षात्कारों को लग, देखें तो लगता है कि वे इस हार से खासे निराश हुए हैं। आप याद रखें कि राम सिंह कस्वां के पिता दीपचंद एक चुनाव जीते, दो हारे। खुद कस्वां उन्नीस सौ नब्बे में चुनाव हारे थे। वे राजेन्द्र राठौड़ ही थे जिन्होंने उन्हें और उनके परिवार को बीजेपी में राजनीति सुरक्षित करने में एक आधार तैयार करने में मदद की। हालांकि उसकी कीमत राठौड़ के समर्थक सदा ही चुकाते रहे हैं। राम सिंह कस्वां की पत्नी एक बार और खुद राम सिंह लगातार तीन चुनाव हारे तो भी राठौड़ और भैरव सिंह शेखावत ने उनकी सीट सुरक्षित रखी थी। राम सिंह कस्वां के कारण बीजेपी में उभरते युवा जाट नेता सतीश पूनिया राजेन्द्र राठौड़ से एक बार की बागी भी हुए। राजेन्द्र राठौड़ ने जब हरलाल सहारण को चूरू से 2008 में टिकट दिलाकर तारानगर मूव किया, तब भी हरलाल सहारण की हार की वजह कौन रहा, इसकी भी कई कहानियां हैं। कहा जाता है कि राम सिंह कस्वां उस वक्त भी हरलाल के साथ नहीं आए थे। खैर, उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी में राम सिंह कस्वां को जिताकर जाट वोटर्स को राइट विंग पार्टी से जोड़ने के लिए भैरव सिंह शेखावत और राजेन्द्र राठौड़ के एक सौ अड़सठ वोट वाले जीत के प्रयास जरूर रंग लाए होंगे, लेकिन वे रंग दो हज़ार तेईस आते आते इतने फीके पड़े कि बीजेपी के लिए तीस साल तक सदन के सितारे रहे। एक कद्दावर नेता को सोचने के साथ साथ राजनीति के नए रंग समझने पर मजबूर होना पड़ा है। शुरुआत में हमने कहा था कि सीएम पद के चिराग समय से पहले जला लिए गए थे, तो इस कहानी में थोड़ा उजास उस पर भी डालते हैं, क्योंकि हालांकि राजनीतिक रूप से सतीश पूनिया और राजेन्द्र राठौड़ खुद को कभी भी सीएम पद का प्रत्याशी नहीं बताते रहे, लेकिन जाटों के सामाजिक लीडरशिप ने यह मान लिया कि राठौड़ सीएम बन सकते हैं तो उन्हें तारानगर में ही रोक लेना ठीक है। इस रेस में उपनेता सतीश पूनिया भी हैं। ऐसे में जाट सीएम का सपना साकार हो जाए और राठौड़ को उनकी प्राथमिकता में आ गया कि राठौड़ को हरा दिया जाए। हालांकि चुनाव की पर्ची अपने नाम फटने वाली ये जो डायलॉग था, टीम सतीश पूनिया के डायलॉग्स जो है उनकी अनुगूंज दिल्ली तक अक्सर पहुंचती रही और उनकी अध्यक्ष पद से जो है वो चुनाव से पहले ही विदाई हो गई थी। हालांकि कई उम्मीदवार जो थे उम्मीद लेके आए थे, उनकी पर्चियां कटी भी थी और वो फटी हुई पर्चियां लेके आलाकमान तक पहुंचे थे। खैर वो अलग कहानी है, उस पर कभी फिर जिक्र करेंगे। तो सतीश पूनिया चूरू से टिकट मांग रहे थे अंठानवे निन्यानवे में, उस वक्त दावा छोड़ के आमेर आ गए और 2013 में हार गए और 18 में जीते। चूरू के दूसरे नेताओं में राम सिंह कस्वां और नरेंद्र बुडानिया दोनों ही कभी जिले की राजनीति से बाहर नहीं निकले, परंतु राजेन्द्र राठौड़ का प्रभाव पूरे प्रदेश में बना। यह प्रभाव पुराने साथियों की, यानी कि राम सिंह कस्वां और इनकी आंखों में निश्चित तौर पर खटका ही होगा। यह खटक बीजेपी कांग्रेस का भेद भुलाकर राठौड़ की राहों में ऐसे कांटे बो गई जो उनसे पूरे चुनाव में निकालते नहीं बने। अब कहा जा रहा है कि सतीश पूनिया को राज्यसभा भेजा जाएगा। वे खुद एक बार फिर से प्रदेश अध्यक्ष की दौड़ में भी बताए जा रहे हैं। क्या उन्हें कांग्रेस के टाइम में किए गए प्रयोग रामेश्वर डूडी की तरह किसान आयोग का चेयरमैन बनाया जाएगा? कई सारे सवाल हैं और अलग अलग जवाब भी, परंतु सबसे बड़ा सवाल है कि अब अड़सठ के हो चुके राजेन्द्र राठौड़ को बीजेपी कहां एडजस्ट करेगी? राजसमंद या जयपुर ग्रामीण? लोकसभा भेजा जाएगा या किसी अन्य पद पे? बीजेपी में विधायकों की संख्या 115 है, परंतु विधायी कार्रवाई चलाने वाले बेहतरीन लेजिस्लेटर की उन्हें नितांत जरूरत है। ऐसे में एक धड़ा अब हरलाल सहारण को लोकसभा भेजकर राठौड़ को फिर से चूरू में चाहता है। बीजेपी ने बीते दो लोकसभा चुनाव में यह किया भी है और विधायकों को संसद भेजा भी है। खैर, ये सारे कयास हैं और यह भी सही है कि बीजेपी कयासों पे राजनीति नहीं करती, आजकल तो बिल्कुल भी नहीं करती। और वायरल होते ऑडियो वीडियो के दौर में अब राम सिंह कस्वां और उनके बेटे राहुल कस्वां पर लगाए गए आरोप साबित नहीं हैं। ऐसे में आ, साबित होना नहीं होना पार्टियों और व्यवस्थाओं का काम है, लेकिन जनता का विचार करना तो बनता है। कहा जा रहा है कि बीजेपी 2024 का लोकसभा चुनाव राम के नाम पर लड़ेगी, लेकिन क्या राम सिंह कस्वां परिवार पर लगे आरोपों पर कोई कार्रवाई करेगी या जांच करेगी? सवाल यह है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी से प्रत्याशी कौन होगा, या चूरू में कोई तीसरा मोर्चा खड़ा होने की अंदरूनी कोशिश बनेगी, ये वक्त बताएगा। परंतु चूरू के रेगिस्तानी धोरों के बीच एक बवंडर खदबदा रहा है जो बीजेपी की लगातार पांच बार से सुरक्षित सीट पर कितना असर डालेगा, यह वक्त बताएगा। चलते चलते खुर्शीद अकबर को याद करते हैं कि लहू से खेलते हैं सब फरिश्ते, सियासत फातिहा पे चल रही है।